आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक पिक्चर देख रहे होंगे और ये है हमारे देश के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे और इनका पारिवारिक बैकग्राउंड किस तरह से रहा है, इनकी शिक्षा किस तरह से रही है और उस समय जो राष्ट्रीय आंदोलन चले हैं उनमें इनका योगदान किस तरह से रहा है और रा, राष्ट्रपति का सफर किस तरह से इन्होंने पूरा किया और इन्हें कुछ पुरस्कार भी मिले हुए हैं, इनकी कुछ रचनाएं भी हैं, उन्हें भी हम लोग देखेंगे। कुछ और पिक्चर देख लीजिए आप लोग। ये आप देखिए नेहरू आप लोगों को दिखाई दे रहे होंगे, देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू। ये आप देखिए महात्मा गांधी दिखाई दे रहे हैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और महात्मा गांधी। अगर हम लोग इनके जन्म की बात करें तो आप देखेंगे कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म 3 दिसंबर अठारह सौ चौरासी को जिरादेई गांव सीवान जिला बिहार में हुआ था। कहाँ? बिहार में। अब अगर आप लोग बिहार को देखें ना तो ये हमारा भारत है। यहाँ आप देखें बिहार, पटना आप लोगों को इसकी राजधानी देखने को मिलेगी। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती, राज्यों में उत्तर प्रदेश, झारखंड, पश्चिम बंगाल से लगती है। और आप देखेंगे कि यहाँ विधानसभा में 243 सीटें हैं, विधान परिषद भी है जिसमें 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 16 सीटें हैं, लोकसभा में 40 सीटें हैं। चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर में आपका बिहार फैला हुआ है। इनके पिता का नाम महादेव सहाय और उनकी माता का नाम कमलेश्वरी देवी था। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म यानी कि विवाह भी केवल 12 वर्ष की आयु में हो गया था। उनकी पत्नी का नाम राजवंशी देवी था, यानी कि आप लोग कह सकते हैं कि इनका बाल विवाह हुआ था। और उस समय आप देखिए अधिकतर जो हमारे स्वतंत्रता सेनानी रहे हैं, जो आप देखिए कि आंदोलनकारी रहे हैं, उनका बचपन में ही शादी कर दी गई थी। आप देखिए अगर आप लोग उनकी बात कर लीजिए महात्मा गांधी की, तो उनकी भी बचपन में बाल विवाह हुआ था। राजेंद्र बाबू की वेशभूषा बड़ी सरल थी। उनके चेहरे मोहरे को देखकर पता ही नहीं लगता था कि वे इतने प्रतिभा संपन्न और उच्च व्यक्तित्व वाले सज्जन हैं। देखने में भी सामान्य किसान जैसे लगते थे। उन्हें पूरे देश में अत्यंत लोकप्रिय होने के कारण उन्हें राजेंद्र बाबू या फिर देश रतन कहकर पुकारा जाता था। अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो कलकत्ता विश्वविद्यालय की प्रवेश परीक्षा में प्रथम स्थान प्राप्त किया था, यानी कि आप कह सकते हैं कि पढ़े पढ़ने लिखने में भी अच्छी स्थिति थी। और उन्हें आप देखिए तीस रुपये मासिक छात्रवृत्ति दी जाती थी। 1902 में उन्होंने प्रसिद्ध कला कलकत्ता प्रेसिडेंसी कॉलेज में प्रवेश लिया और यहाँ उनके शिक्षकों में महान वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बोस और माननीय प्रफुल्ल चंद्र रॉय शामिल थे। बाद में उन्होंने विज्ञान से हटकर कला के क्षेत्र में भी एमए और कानून में मास्टर्स की शिक्षा पूरी की। और इसी बीच 1905 में वे अपने बड़े भाई महेंद्र के कहने पर राजेंद्र प्रसाद स्वदेशी आंदोलन से जुड़ जाते हैं। वह सतीश चंद्र मुखर्जी और बहन निवेदिता द्वारा संचालित डॉन सोसाइटी से भी जुड़े थे। कौन सी सोसाइटी? Dawn society. अगर राजनीति में हम लोग डॉक्टर राजेन्द्र प्रसाद का कदम देखें तो आप देखेंगे कि बिहार में अंग्रेज सरकार के नील के खेत थे और आप देखेंगे कि सरकार अपने मजदूरों को उचित वेतन नहीं देती थी और 1917 में गांधी जी ने बिहार आकर इस समस्या को दूर करने की पहल की और उसी दौरान डॉक्टर रा, राजेन्द्र प्रसाद गांधी जी से मिलते हैं। और आप लोगों ने चंपारण आंदोलन सुना होगा ना 1917 का, और उनकी विचारधारा से वे बहुत प्रभावित हुए और 1919 में पूरे भारत में सविनय आंदोलन की लहर थी और गांधी जी ने सभी स्कूल, सरकारी कार्यालयों का बहिष्कार करने की अपील की। और जिसके बाद आप देखिए डॉक्टर प्रसाद ने, डॉक्टर राजेन्द्र प्रसाद ने अपनी नौकरी छोड़ दी। और आप देखेंगे राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी ने आप देखिए नौकरी छोड़ने और आप देखिए जो अंग्रेजों के स्कूल थे उन्हें बहिष्कार करने की बात की और इसका समर्थन भी आप देखिए गांधी जी को मिला। और इसी क्रम में आप देखें डॉक्टर राजेन्द्र प्रसाद भी अपनी नौकरी छोड़ देते हैं। चंपारण आंदोलन के दौरान राजेन्द्र प्रसाद गांधी जी के वफादार साथी बन गए थे और गांधी जी के प्रभाव में आने के बाद उन्होंने अपने पुराने और रूढ़िवादी विचारधारा का त्याग कर दिया और एक नई ऊर्जा के साथ स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया। और 1931 में कांग्रेस ने आंदोलन छेड़ दिया और इस दौरान डॉक्टर प्रसाद को कई बार जेल जाना भी पड़ा। जो आजकल आप लोग आजादी देख रहे हैं ना, ये इतने आसानी से नहीं मिली। बहुत सारे लोगों को आप देखिए प्रताड़ित होना पड़ा, तरह तरह की यातनाएं झेलनी पड़ी, जेल की हवा खानी पड़ी, कई लोग आप देखते हैं कि शहीद हो गए। 1934 में उनको बंबई कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया। और इस कांग्रेस की बात करें तो आप देखेंगे 28 दिसंबर 1885 में स्थापना हुई थी और पहले अध्यक्ष इसके व्योमेश चंद्र बनर्जी, डब्ल्यू सी बनर्जी थे और संस्थापक कौन थे? ए ओ ह्यूम थे। और वे एक से अधिक बार अध्यक्ष बनाए गए। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में इन्होंने भाग लिया और जिस दौरान वे गिरफ्तार भी हुए और नजरबंद भी रखा गया इन्हें। और भले ही 15 अगस्त 1947 को भारत को स्वतंत्रता प्राप्त हुई, लेकिन संविधान सभा का गठन उससे कुछ समय पहले ही कर लिया गया था। और आप देखेंगे संविधान निर्माण में भीमराव अंबेडकर व राजेन्द्र प्रसाद ने मुख्य भूमिका निभाई थी और भारतीय संविधान समिति के अध्यक्ष डॉक्टर राजेन्द्र प्रसाद चुने गए और संविधान पर हस्ताक्षर करके डॉक्टर प्रसाद ने ही इसे मान्यता दी थी। अगर राष्ट्रपति के रूप में इनके कार्यकाल को देखें तो 26 जनवरी 1950 को भारत का इन्हें डॉक्टर राजेन्द्र प्रसाद को प्रथम प्रधानमंत्री, प्रधान प्रथम राष्ट्रपति बनाया गया था 26 जनवरी 1950 को। और 26 जनवरी 1950 की तारीख को ही आप देखते हैं कि संविधान पूरी तरह से लागू हो चुका था, बहुत सारी संस्थाओं का जन्म भी हो चुका था।
उन्नीस सौ सत्तावन में फिर राष्ट्रपति चुनाव हुए, जिसमें दोबारा राजेन्द्र प्रसाद जी को राष्ट्रपति बनाया गया और वे पहली बार, पहली बार आखिरी बार था जब एक ही इंसान दो बार लगातार राष्ट्रपति बना था। उन्नीस सौ बासठ तक वे सर्वोच्च पद पर विराजमान रहे। उन्नीस सौ बासठ में ही अपने पद को त्याग कर वे पटना चले गए और बिहार विद्यापीठ में रहकर जनसेवा कर जीवन व्यतीत करने लगे। इनकी कुछ रचनाएं आप लोग देखेंगे। मेरी आत्मकथा, बापू के कदमों में बाबू, मेरी यूरोप यात्रा, इंडिया डिवाइडेड, सत्याग्रह एट चंपारण, गांधी जी की देन, भारतीय शिक्षा, भारतीय संस्कृति व खादी का अर्थशास्त्र, साहित्य, शिक्षा और संस्कृति इनकी प्रमुख कृतियां। और इन्हें कुछ पुरस्कार भी मिले। उन्नीस सौ बासठ में अपने राजनीतिक और सामाजिक योगदान के लिए उन्हें भारत के सर्वश्रेष्ठ नागरिक सम्मान भारत रत्न से नवाजा गया था। भारत रत्न कब शुरू हुआ था? उन्नीस सौ चौवन में। वे एक विद्वान, प्रतिभाशाली, दृढ़ निश्चयी और उदार दृष्टिकोण वाले व्यक्ति थे। और आप देखेंगे कि पंद्रह दिसंबर उन्नीस सौ सैंतीस को उन्हें इलाहाबाद विश्वविद्यालय द्वारा डॉक्टर ऑफ लॉ की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया था। पटना विश्वविद्यालय द्वारा डॉक्टर ऑफ लिटरेचर की मानद डिग्री भी इन्हें दी गई थी। और फिर आप देखते हैं कि अंतिम समय आता ही है तो अट्ठाईस फरवरी उन्नीस सौ तिरसठ को डॉक्टर प्रसाद जी का, डॉक्टर राजेन्द्र प्रसाद जी की डेथ हो जाती है, यानी कि इनकी मृत्यु हो जाती है। उनके जीवन से जुड़ी कई ऐसी घटनाएं हैं जो प्रमाणित करती हैं कि राजेन्द्र प्रसाद बेहद दयालु और निर्बल स्वभाव के थे। भारतीय राजनीतिक इतिहास में उनकी छवि एक महान और विनम्र राष्ट्रपति की है। पटना में प्रसाद जी की याद में राजेंद्र स्मृति संग्रहालय का निर्माण भी कराया गया। तो इस तरह से आप देखेंगे ये शॉर्ट बायोग्राफी आप लोग कह सकते हैं, शॉर्ट कहानी कर सकते हैं आप लोग डॉक्टर राजेन्द्र प्रसाद की है। और हम लोग सभी राष्ट्रपतियों के बारे में एक क्रम से देख लेंगे, ठीक है। और भी किसी के बारे में जानने की दिलचस्पी हो तो उसका नाम आप लोग नीचे लिख सकते हैं, बता सकते हैं।